जीके मस्ती एमएस में आपका फिर एक बार स्वागत है। आपने जो पंद्रहवां टॉपिक सामान्य हिंदी का देखा, उत्तर प्रदेश की प्रमुख बोलियां, तो उसमें आप लोगों ने एक्सप्लेन पढ़ा था। इसमें सारे क्वेश्चन होंगे, नब्बे पचानवे बानवे तक हैं। पहला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश की प्रमुख बोलियों से संबंधित अध्यायवार प्रश्न कोश है कि आयो शब्द निम्नलिखित में से किस बोली का है? तो आयो शब्द है ब्रज भाषा का। अच्छा, पूर्वी हिंदी की बोली कौन नहीं है? तो पूर्वी हिंदी की बोली अवधी है, छत्तीसगढ़ी है, बघेली है, लेकिन भोजपुरी पूर्वी हिंदी की नहीं है, ये बिहारी की, बिहारी हिंदी की बोली है भोजपुरी। अगला है, कुछ युग्म गलत है एक, उसको मिलान करना है। जैसे अवधी पूर्वी हिंदी की है, सही है। ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी की है, सही है। भोजपुरी पूर्वी हिंदी की है तो ये गलत है। भोजपुरी जो है बिहारी भाषा की है। खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी की है, ये भी सही है। तो गलत है, भोजपुरी पूर्वी हिंदी नहीं, भोजपुरी बिहारी भाषा की। अगला है, पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन है? तो पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली ब्रजभाषा है। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? तो हिंदी खड़ी बोली शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई। छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के किस उपभाषा वर्ग के अंतर्गत आती है? तो छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के पूर्वी हिंदी उपभाषा वर्ग के अंतर्गत आती है। अगला है शब्द, ताले के पानी पताले गई बेटी, ताले के पानी पताले गए बेटी, पुरैन गयूं कुम्हलाई हो, ताले की बेट ताले के पानी पताले गए बेटी, पुरैनी गई कुम्हिलाए हो। गंगा जमुना बिच रेती परतु है, कैसे कर चौ ब्याह रे। उक्त गीत किस बोली का है? तो ये है ब्रज भाषा का गीत। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो बघेली जो बोली होती है वो पूर्वी हिंदी से संबंधित है। कौरवी किस बोली को कहते हैं? कौरवी खड़ी बोली को कहते हैं। कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? तो खड़ी बोली तो आती है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत, ब्रजभाषा भी आती है, कन्नौजी भी आती है। अवधी जो है ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती, ये पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है अवधी। अगला है, बांगरू किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो बांगरू जो है पश्चिमी हिंदी की बोली है।
पश्चिमी हिंदी को सर्वाधिक प्रमुख बोली ब्रजभाषा है। ब्रजभाषा क्या है? पश्चिमी हिंदी की एक बोली है। विनय पत्रिका ब्रजभाषा में ही लिखी है। अच्छा, हिंदी भाषा के उद्भव और विकास का सही क्रम चुनिए। तो हिंदी भाषा का उद्भव संस्कृत, फिर पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर शौरसेनी, फिर पश्चिमी हिंदी, फिर खड़ी बोली। सबसे पहले संस्कृत, फिर उससे निकली पाली, पाली से निकला प्राकृत, प्राकृत से निकला अपभ्रंश, अपभ्रंश से निकला शौरसेनी, शौरसेनी से पश्चिमी हिंदी, फिर खड़ी बोली, खड़ी बोली जो आज का रूप है। तो ये क्रम है। अवधी किस उपवर्ग भाष उपभाषा वर्ग की बोली है? तो पूर्वी हिंदी की अवधी उपभाषा है। सही युग्म चुनिए। तो पश्चिमी हिंदी खड़ी बोली कौरवी, तो यही सही युग्म है। बिहारी मारवाड़ी मारवाड़ी तो गलत है, मारवाड़ी तो राजस्थानी भाषा है। पूर्वी हिंदी में गढ़वाली, ये भी गलत है, ये भी राजस्थानी में है। पहाड़ी हिंदी में बघेली, तो ये भी गलत है, बघेली तो आती है पूर्वी हिंदी में, पहाड़ी हिंदी में नहीं आती। अच्छा, बिहारी हिंदी का रूप नहीं है, तो बिहारी में आता है भोजपुरी, मगही, मैथिली। अवधी जो है पूर्वी हिंदी में आती है, अवधी गलत है इसमें। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी भाषा नहीं है? तो कन्नौजी आती है, ब्रज आती है, खड़ी बोली आती है। बघेली जो है ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती, Bagheli is right answer, Bagheli ही नहीं आती है पश्चिमी हिंदी का। बिहारी हिंदी की बोली का नाम मगही। पश्चिमी हिंदी में कौन बोली है? मगही है, मैथिली है, कन्नौजी है, अवधी है, तो पश्चिमी हिंदी में है कन्नौजी। ब्रज भाषा का क्षेत्र कौन नहीं है? तो धौलपुर, मथुरा, सरगुजा, आगरा। तो जो धौलपुर है ये ब्रजभाषा का क्षेत्र नहीं है, बाकी मथुरा, सरगुजा और आगरा ये ब्रजभाषा के क्षेत्र हैं। बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली, इनमें अवधी बोली जाती है। रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, देहरादून, मैदानी भाग जो देहरादून का, एवं सहारनपुर की बोली खड़ी बोली। रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, देहरादून और सहारनपुर की बोली है खड़ी बोली। अगला है, किस बोली में कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने प्रयुक्त नहीं होता? तो अवधी भाषा में कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने प्रयुक्त नहीं होता, नहीं होता राम ने, तो राम ने नहीं होगा, ने प्रयुक्त नहीं होता। किस बोली में उत्तम पुरुष बहुवचन हम का प्रयोग उत्तम पुरुष एकवचन मैं के अर्थ में किया जाता है? तो खड़ी बोली में उत्तम पुरुष बहुवचन हम का प्रयोग उत्तम पुरुष एकवचन मैं के अर्थ में किया जाता है। अच्छा, पूर्वी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है, तो अवधी तो है पूर्वी हिंदी में, छत्तीसगढ़ी भी है, बघेली भी है, लेकिन बुंदेली जो है खड़ी हिंदी वर्ग की बोली में नहीं है। अच्छा, एक पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है, तो पश्चिमी में कन्नौजी है, ब्रज है, खड़ी बोली है, लेकिन छत्तीसगढ़ी पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है। पूर्वी हिंदी वर्ग की बोलियों का विकास किससे माना गया? तो अर्धमागधी अपभ्रंश से हिंदी वर्ग की, पूर्वी हिंदी वर्ग की बोलियों का विकास अर्धमागधी अपभ्रंश से माना गया। हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियां हैं? तो हिंदी भाषा की पांच विख्यात बोलियां हैं। हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? तो पृथ्वीराज रासो हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ है। ब्रजभाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ? तो ब्रजभाषा का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ। रामचरितमानस की भाषा क्या है? अवधी है। विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? ब्रजभाषा है। ब्रजभाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ? तो शौरसेनी से हुआ। कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत मगही नहीं आती है, तो बिहारी के अंतर्गत आती है। बाकी छत्तीसगढ़ी, अवधी, बघेली ये तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत ही आती हैं। छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी के ही तो अंतर्गत आती है। किस बोली में ने परसर्ग लगाया जाता है? तो खड़ी बोली में ने परसर्ग लगाया जाता है। एक सेंटेंस दिया है, एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छुट और किसी बोली का पुट ना मिले। तो ये पंक्ति किस लेखक की है? तो ये पंक्ति है मुंशी इंसा अल्लाह खां का है। एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छुट और किसी की बोली का पुट ना मिले। तो ये शब्द है मुंशी इंसा अल्लाह खां का। गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली है भोजपुरी। गाजीपुर में प्रमुख बोली जाने वाली भाषा है भोजपुरी। जयशंकर प्रसाद की काव्य भाषा कौन सी है? खड़ी बोली हिंदी। हिंदुस्तानी भाषा का रूप क्या है? तो हिंदी हिंदुस्तानी भाषा का रूप है हिंदी उर्दू मिश्रित। अच्छा, कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी वर्ग का नहीं है? तो बांगरू जो बांगरू है, कन्नौजी है, ब्रज है, लेकिन छत्तीसगढ़ी जो है पश्चिमी हिंदी वर्ग की भाषा नहीं है, छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की भाषा है। अच्छा, कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? तो इसमें जो बिहारी है, तो बिहारी खुद एक भाषा है, तो ये अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी ये तो पूर्वी हिंदी की हैं, लेकिन बिहारी जो है पूर्वी हिंदी की नहीं है। बोली का लघुत्तम रूप जो है वर्ण होता है। बोली का लघुत्तम रूप वर्ण होता है। किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा गया? तो बनारस की जो बोली है उसको काशिका कहते हैं। ब्रज भाषा किस अपभ्रंश से विकसित है? तो ब्रज भाषा शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित है। ब्रजभाषा कहाँ बोली जाती है? तो मथुरा वृंदावन में बोली जाती है। कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की नहीं है? तो अवधी जो है पश्चिमी हिंदी की नहीं है। बाकी बुंदेली, ब्रजभाषा, खड़ी बोली ये सब पश्चिमी हिंदी की हैं। अवधी जो है ये पूर्वी हिंदी की है।
अष्ट छाप का कवि कौन नहीं है? तो मलूक दास नहीं है, बाकी परम मान परमानंद दास, सूरदास, कुंभन दास ये तो अष्टछाप के कवि हैं ही। खड़ी बोली के लिए सुनीत कुमार चटर्जी ने किस शब्द का प्रयोग किया? तो खड़ी बोली को सुनीत कुमार चटर्जी ने जनपदी हिंदुस्तानी कहा है। क्या कहा है? जनपदी हिंदुस्तानी। अच्छा, कबीरदास की भाषा कौन सी थी? तो कबीरदास की भाषा सदुककड़ी थी। अब खड़ी बोली के विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का विशिष्ट योगदान है, क्योंकि अंग्रेजों ने खड़ी बोली के विकास को अंग्रेजों ने खड़ी बोली के विकास को प्रमुखता दी। तीसरा, खड़ी बोली में साहित्यिक लेखन युग की आवश्यकता थी। तो ये दोनों सही है, लेकिन जो दूस एक सेंटेंस है खड़ी बोली के प्रशिक्षण से विविध साहित्यिक विधाओं में सृजन हुआ, ये गलत है। खड़ी बोली के प्रशिक्षण से विविध साहित्यिक विधाओं में सृजन नहीं हुआ। अवधी बोली से संबंधित जिला नहीं है, सीतापुर, रायबरेली, इलाहाबाद, इसमें तो अवधी बोली जाती है, लेकिन रामपुर रामपुर में अवधी बोली नहीं बोली जाती है, रामपुर में खड़ी बोली बोली जाती है। उत्तर प्रदेश की बोलियों में किस बोली का विकास अर्धमागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ? तो छत्तीसगढ़ी का अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ, बघेली का हुआ, अवधी का हुआ, लेकिन बुंदेली भाषा का अर्धमागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है विकास। अच्छा, किस बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ? तो बघेली का, बघेली जो एक भाषा है, बोली है, सॉरी बोली है जो बघेली, उसका विकास शौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ। बाकी बुंदेली, ब्रजभाषा, कन्नौजी, इनका सबका शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। बोली व बोली क्षेत्र से संबंधित गलत युग्म की पहचान करें। तो कन्नौजी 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 कन्नौज कन्नौज में बोली जाती है, कन्नौजी में बोली जाती है, गलत। कन्नौजी कन्नौज होना चाहिए, कन्नौजी नहीं। अवधी प्रतापगढ़ में बोली जाती है, सही है। खड़ी बोली मेरठ में बोली जाती है, सही है। भोजपुरी बलिया में बोली जाती है, सही है। जनपद व बोली से असंबंध युग्म की पहचान करें तो भोजपुरी फतेहपुर में बोली जाती है, गलत। अब अवधी बहराइच में बोली जाती है, सही। खड़ी बोली बागपत में बोली जाती है, सही। ब्रजबोली बदायूं में बोली जाती है, सही। तो गलत है इसमें भोजपुरी फतेहपुर वाला। अच्छा, ब्रजभाषा जो है वो पश्चिमी हिंदी की उपभाषा है, सही। बुंदेली पश्चिमी हिंदी की उपभाषा है, सही। खड़ी बोली पूर्वी हिंदी की उपभाषा है, ये गलत है। खड़ी बोली भी पश्चिमी हिंदी की उपभाषा है। बघेली पूर्वी हिंदी की उपभाषा है, तो ये सही है। गलत इसमें छांटना है तो गलत है खड़ी बोली पूर्वी हिंदी उपभाषा।
अगला है बोली उपभाषा व अपभ्रंश से असंबंध युक्त की पहचान करें। तो कन्नौजी पश्चिमी उपभाषा सौरसेनी अपभ्रंश से तो सही, ब्रजभाषा पश्चिमी उपभाषा से अर्धमागधी अपभ्रंश तो ये गलत है। अर्धमागधी अपभ्रंश से पश्चिमी उपभाषा थोड़ा निकली है, सौरसेनी अपभ्रंश से निकली है, तो ये गलत है। बाकी बघेली पूर्वी उपभाषा अर्धमागधी अपभ्रंश सही है, भोजपुरी बिहारी उपभाषा मागधी अपभ्रंश तो ये भी सही है। बी वाला गलत है, ब्रजभाषा जो है पश्चिमी उपभाषा से निकली है सौरसेनी अपभ्रंश से, लेकिन इसमें लिखा है अर्धमागधी अपभ्रंश तो यही गलत है। गोरखपुर में कौन सी बोली बोली जाती है? तो गोरखपुर में भोजपुरी, आजमगढ़ में भी भोजपुरी। आगे लिखा है एक कौन सी उत्तर प्रदेश की बोली नहीं है? तो कन्नौजी बोली जाती है, बुंदेली, भोजपुरी, ये तीनों भाषाएं बोली जाती है, लेकिन मालवी भाषा उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है। मालवी जो बोली है वो नहीं बोली जाती है उत्तर प्रदेश में। अच्छा, बोली से संबंधित सही वाक्य की पहचान करें तो उपभाषा का विकसित रूप बोली कहलाता है, तो ये तो गलत है। बोली का विकसित रूप बोली का कहलाता है, गलत। भाषा का पूर्ण विकसित रूप बोली कहलाता है, गलत। सही है इसमें भाषा का क्षेत्रीय रूप बोली कहलाता है, ये सही है बोली के संबंध में। किस भाषा का जन्म सबसे पहले किस रूप में मिलता है? तो किसी भाषा का जन्म सबसे पहले बोली के रूप में मिलता है। पूर्वी हिंदी उपभाषा से संबंधित बोली अवधी है। बुंदेली, भोजपुरी, कन्नौजी ये नहीं है। अवधी जो है पूर्वी हिंदी उपभाषा से संबंधित है। कौन अवधी बोली क्षेत्र से संबंधित कवि नहीं है? तो तुलसीदास तो हैं अवधी बोली के, महाराज रघुराज सिंह भी हैं, बाबा रामचरण दास भी हैं अवधी बोली से संबंधित, लेकिन कबीर दास अवधी बोली से नहीं है, ये सदकड़ी भाषा से है। बांदा और महोबा में बोली जाने वाली बोली क्रमशः बघेली और बुंदेली ही है। उस क्षेत्र को चुनिए जहां भोजपुरी नहीं बोली जाती, तो संत रविदास नगर में बोली जाती है, संत कबीर नगर में भोजपुरी बोली जाती है, कुशीनगर में बोली जाती है, मुरादाबाद में नहीं बोली जाती है, मुरादाबाद में भोजपुरी नहीं बोली जाती। उत्तर प्रदेश के हमीरपुर, महोबा, झांसी व ललितपुर में कौन सी बोली का प्रभाव है? तो उत्तर प्रदेश के हमीरपुर, महोबा, झांसी व ललितपुर में बुंदेली बोली का प्रभाव है। ब्रज बोली से संबंधित प्रमुख कवि व रचना नहीं है, तो सूरदास सूरसागर सही है। तुलसीदास रामलला नयछू ये भी ब्रजभाषा में है। चिंतामणि चिंतामणि ने लिखा है कविकुल कल्पतरु, ये चिंतामणि की रचना है कविकुल कल्पतरु, ये भी ब्रजभाषा में। केशवदास ने ध्रुव चरित्र लिखा है, ये गलत है। केशवदास ने ध्रुव चरित्र ब्रजभाषा में नहीं लिखा है।
भोजपुरी से संबंधित रचनाकार नहीं है तो कबीरदास, चरणदास, भिखारी ठाकुर, कैलाश गौतम। तो कबीरदास, चरणदास, भिखारी ठाकुर इन्होंने भोजपुरी में लिखा है, लेकिन कैलाश गौतम ने भोजपुरी में नहीं लिखा है। राम इलाहाबाद से बलिया अपने घर जाता है, वह वर्तमान में किस बोली क्षेत्र में है? राम इलाहाबाद से बलिया अपने घर जाता है तो राम इलाहाबाद से बलिया तो ये भोजपुरी का क्षेत्र है। उत्तर प्रदेश की कौन सी बोली जो विदेशों में भी बोली जाती है वो है भोजपुरी। पूर्वांचल की मुख्य बोली कौन सी है? भोजपुरी। सर्वाधिक फिल्में बनाने वाली बोली है भोजपुरी। लखनऊ किस बोली क्षेत्र में आता है? अवधी में। अच्छा, आगे कुछ युग्म दिए हैं जैसे बोली व बोली क्षेत्र, तो खड़ी बोली रामपुर, तो इसमें जो अशुद्ध युग्म है उसको तो खड़ी बोली रामपुरी तो सही युग्म है, अशुद्ध छांटना है। ब्रजभाषा मथुरा सही है, भोजपुरी कुशीनगर सही है, कन्नौजी इलाहाबाद, कन्नौजी इलाहाबाद में नहीं बोली जाती, कन्नौजी कन्नौज में बोली जाती है। उत्तर प्रदेश में सबसे कम व सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा बोली जाने वाली बोली क्रमशः है, तो सबसे कम बोली बोली जाती है बघेली और सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा बोली जाती है अवधी। बघेली सबसे कम और सबसे ज़्यादा अवधी। प्रदेश की कौन सी बोली का संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने को प्रस्तावित किया गया? तो प्रदेश की जो भाषा भोजपुरी है उस बोली को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने को प्रस्तावित किया गया है। अवधी बोली क्षेत्र के पूरब कौन सी बोली क्षेत्र स्थित है? तो अवधी बोली क्षेत्र के पूरब में भोजपुरी का क्षेत्र आ जाता है। अवधी बोली क्षेत्र के चारों दिशाओं में स्थित बोली नहीं है, तो जो उत्तर पूर्व में अवधी जो बोली क्षेत्र है उसके पूर्व में भोजपुरी है, दक्षिण में बुंदेली, पश्चिम में कन्नौजी, लेकिन उत्तर में मगही नहीं है। बाकी ये सही है, पूर्व में भोजपुरी, दक्षिण में बुंदेली, पश्चिम में कन्नौजी। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर व बागपत किस बोली क्षेत्र में आता है? तो ये खड़ी बोली के क्षेत्र में आता है। मथुरा व आगरा किस बोली क्षेत्र में आता है? ब्रजभाषा में आता है। इटावा और अया ये भी कन्नौज में आता है, कन्नौजी भाषा के अंतर्गत बोली के अंतर्गत आता है। इटावा व औरैया कन्नौजी बोली के अंतर्गत। जालौन, हमीरपुर व झांसी की बोली है तो बुंदेली बोली है। बांदा व चित्रकूट की बोली कैसी है? बघेली है। बरेली व पीलीभीत में बोली जाती है ब्रज और कन्नौजी। बरेली में ब्रज भाषा और पीलीभीत में कन्नौजी। अवधी काव्य भाषा के कितने रूप मिलते हैं? तो अवधी काव्य भाषा के दो रूप मिलते हैं। अवधी बोली के कितने स्थानीय भेद हैं? तो अवधी बोली के तीन स्थानीय भेद हैं। रामचरितमानस की रचना अवधी में ही हुई है। तुलसीकृत कवितावली, विनय पत्रिका व गीतावली की भाषा ब्रजभाषा है। तो इससे ये तो रिलेटेड क्वेश्चन हुए, पंद्रहवां कंप्लीट हुआ। अब जो सोलहवां रह गया है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उसको देखें, बार बार इसको देखें और लाभ उठाएं। Thanks for watching.